नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है MOHIT ki PAATHSHALA में। तो आजकल एक भर्ती जिसकी चर्चा सभी लोग कर रहे हैं, तो आजकल एक notification आई हुई है और इस भर्ती के बारे में बहुत सारे जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यूट्यूब पे देखने को मिल रही होगी। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है EMRS, जिसे हम eklavya मॉडर्न रेजिडेंशियल स्कूल कहते हैं, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में हम उसे eklavya school कहते हैं। ओके, तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो ये notification थी EMRS की 2023 की, उसमें recruitment rules थे कुछ, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे और कौन-कौन सी vacancies निकली है, किस पोस्ट के लिए है, कितनी vacancies है, क्या-क्या eligibility है, उस सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखने का ट्राई करना और जो लोग पहली बार चैनल पे आ रहे हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और notification बेल को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो ये जो notification है वो national education society for tribal student, उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये जो notification है वो दी गई है। बेसिकली जो हमारे eklavya school होते हैं वो जो एसटी वाले स्टूडेंट होते हैं, जो एसटी वाले एरियाज़ में रहने वाले स्टूडेंट होते हैं, उनके लिए बनाए जाते हैं, जो हमारे ट्राइबल स्टूडेंट होते हैं। ओके, ताकि उनकी जो एजुकेशन है वो भी और बच्चों की तरह कंप्लीट हो पाए, उन्हें भी पढ़ने का मौका मिले। ओके, तो eklavya school में टीचरों की बहुत सारी वैकेंसी निकली है और नॉन टीचिंग स्टाफ उसके लिए भी बहुत सारी वैकेंसी निकली है, उसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो इसमें देख लेते हैं सबसे पहले कि कौन-कौन सी पोस्ट के लिए जो वैकेंसी है वो इसमें बताई जा रही है अभी, ठीक है।
आपके मोबाइल की जो ब्राइटनेस है उसको थोड़ा इंक्रीज़ कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। ओके,
तो जैसा आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, तो सबसे पहले इसमें जो बताया गया है जो वैकेंसी है वो देखो, यहाँ पे देखो, principal, vice principal, PGT यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को पढ़ाते हैं, TGT ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जो हमारे सिक्स टू टेंथ वाले जो क्लासेस है उनको पढ़ाते हैं, art teacher, music teacher, physical education teacher, librarian, counsellor, staff nurse. Okay, थोड़ा जूम कर लेते हैं।
Okay, counsellor, staff nurse, hostel warden, accountant, senior SA, junior SA, catering assistant, driver, electrician cum plumber, lab attendant, gardener, cook, mess helper, chowkidar और स्वीपर। तो कुल मिला के इसमें 23 जो पोस्टें हैं, कुल मिला के जो इन्हीं सब पोस्ट के लिए जो EMRS की जो vacancies है वो निकलने वाली है। इन्हीं सब के ऊपर जो भी एग्ज़ाम लिए जाएंगे और जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी वो भी होगी, ठीक है। अब इन सभी पोस्ट के लिए क्या-क्या eligibility है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे एक एक करके। तो ये टोटल हमारे पास 23 है, तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी बट इसको देख लेना आराम से, ओके, ठीक है। तो एक बार इसको फिर से देख लेते हैं। देखो, principal, vice principal, PGT, TGT, art teacher, music teacher, physical education teacher, librarian, counsellor, staff nurse, hostel warden, accountant, senior SA, junior SA, catering assistant, driver, electrician cum plumber, lab attendant, gardener, cook, mess helper, chowkidar और स्वीपर। ओके, तो इसमें कुछ रूल्स दिए गए हैं, हम उनको आगे डिस्कस करते हैं। ओके, इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई है, आप इसको आराम से भी पढ़ सकते हो। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जो recruitment rules है, ठीक है, रिक्रूटमेंट, recruitment rules हैं for the post of principals, कि eklavya school में principal की पोस्ट के लिए कौन-कौन से रूल्स हैं उसके बात कर लेते हैं। अब सबसे पहले देखो यहाँ पे दिया गया है नेम ऑफ द पोस्ट। तो नेम ऑफ द पोस्ट है वो है principal. Number of post 1 पर EMRS, ठीक है। टोटल हमारे पास 740 eklavya school है, तो हर स्कूल में एक एक principal की यहाँ पे भर्ती होने वाली है। तो कुल मिला के 740 जो principal है वो पोस्ट हैं। ओके, हर EMRS में, हर eklavya school में एक principal की जो पोस्ट है उसके लिए भर्ती होगी, ठीक है। तो टोटल 740 principal. ओके, जो ये भर्ती है वो ग्रुप ए में आती है, जो principal की पोस्ट है। सैलरी की बात करते हैं, जो पे स्केल इनको मिलने वाला है वो लेवल ट्वेल्व का है, ठीक है। इसमें जो सैलरी बताई गई है वो अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये प्रति माह, ठीक है, कि पर मंथ जो सैलरी बताई गई है वो इस तरह से बताई गई है, ओके। इसके बाद इसमें बताया गया है एज लिमिट, ठीक है। जो एज लिमिट है वो पचास साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अगर आप EMRS के एम्प्लॉय है, अगर आप वहाँ पे जॉब कर रहे हो तो आपके लिए ये 55 ईयर्स तक जो एज है उसमें रिलैक्सेशन की गई है, ओके। कितनी? 55 ईयर्स तक, ओके। वैसे 50 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बट अगर आप eklavya school में ही पढ़ा रहे हो, वहाँ के एम्प्लॉय हो और आप principal बनना चाहते हो, ठीक है, तो आपकी जो एज है वो पचपन साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो एज है उसमें छूट दी गई है S C, S T, O B C और जो अदर कैटेगरीज है उनको जो गवर्नमेंट के रूल्स है उनके अकॉर्डिंग उनको रिलैक्सेशन दी गई है, ठीक है। इसी के साथ जो इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है फॉर डायरेक्ट रिक्रूट्स, ठीक है, तो पहला बताया गया है master degree from recognise university institute. अब principal बनना है तो मास्टर डिग्री तो होनी चाहिए, ठीक है, और बीएड डिग्री। इसके साथ एक्सपीरियंस की बात करें तो इसमें बताया गया है कि बारह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मतलब कंबाइंड एक्सपीरियंस होना चाहिए as a vice principal, PGT, TGT with minimum four years as PGT and above, okay. और इसमें बताया गया है experience of working in a fully residential school, और आपको इंग्लिश, हिंदी और रीजनल लैंग्वेज बोलनी आनी चाहिए। वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स, आपको जो कंप्यूटर है वो ऑपरेट करना आना चाहिए, ओके। और period of probation if any, ठीक है, दो साल का, ओके। और मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट क्या है इसमें देखो, या तो डायरेक्ट होंगे या प्रमोशन होगी या percentage of vacancy to be filled by various methods, okay. तो जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी वो फिफ्टी परसेंट होगी, प्रमोशन के बेसिस पे ट्वेंटी फाइव परसेंट होगी, और जो उनके डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट होगी, ओके। तो ये था सब कुछ हमारा principal की पोस्ट के लिए।
दूसरी हमारे पास है for the post of vice principal. अब जो vice principal है उसका भी सेम है, ठीक है, 740 vice principal की भर्ती होगी, ठीक है, क्योंकि 740 eklavya school है। ये भी ग्रुप ए के अंडर आता है। इनको जो सैलरी मिलती है वो principal से कम मिलती है, ऑब्वियस सी बात है। और इनका जो पे लेवल है वो लेवल 10 का है और इनकी जो मंथली सैलरी हो जिसमें बताई गई है, ठीक है, 56,100 से लेकर 1,77,500 रुपये प्रति माह, यानी प्रति मंथ जिन्होंने हर महीने सैलरी मिलेगी वो उसके बीच में मिलेगी, ठीक है। और इसमें और क्या क्या दिया गया है, इसमें वही है period of probation is 2 years, okay. और method of recruitment 50% by promotion on seniority cum fitness basis, failing which on deputation, और 50% by limited departmental competitive examination, okay. 50% होगी प्रमोशन के बेसिस पे और उसके बाद 50% जो उनके डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं उसके बेस पे, ओके। और नेक्स्ट है इसमें अब PGT, post graduate teacher, okay. तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर इसमें बताया गया है, देखो 11 पर EMRS, हर एक eklavya school में 11 पोस्ट ग्रेजुएट टीचर रखे जाएंगे। तो टोटल हमारे पास 8140 PGT टीचर्स की भर्ती होने वाली है, मतलब 8140 PGT की पोस्टें अवेलेबल है, ओके, ठीक है। अब इसमें देखो आप English, Hindi, regional language, if applicable subject may be changed as per the requirement of the state, okay. Physics, chemistry, mathematics, economics, biology, history, geography, commerce, ठीक है। और ब्रैकेट में दिया गया कि 12 subject PGT, number of post 11 पर EMRS, जैसा मैंने आपको बता दिया है, 740 गुना 11 कर लो, ओके, 8140 पोस्ट है, ओके, 8140 पोस्ट है PGT के लिए। तो जो PGT की पोस्टें हैं वो ग्रुप बी के अंडर आती है और इनको जो सैलरी मिलेगी, जो पे लेवल होगा वो होगा लेवल 8 का, ओके। और इसमें जो सैलरी बताई गई है वो बताई गई है 47,600 से 1,51,100 रुपये, ओके। इसके बीच में ही आपको जो सैलरी वो प्रोवाइड की जाएगी। और एज लिमिट जो उसमें बताई गई है वो है 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और सेम वही, अगर आप eklavya school के एम्प्लॉय हो तो 55 साल तक यानी 55 ईयर्स तक आपकी जो एज है वो हो सकती है। ओके, और एज रिलैक्सेशन है जो वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरी के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके रूल्स के अकॉर्डिंग दी गई या दी जाएगी। ओके, अब जो क्वालिफिकेशन है या eligibility है PGT के लिए, इसमें बताया गया देखो, post graduate degree from any recognise university institute deemed as university in following subjects. Okay, PGT English, PGT Hindi, ठीक है, तो जो भी PGT है उनका वो सब्जेक्ट होना चाहिए। जैसे PGT इंग्लिश तो मास्टर डिग्री इंग्लिश में, PGT हिंदी हिंदी में, फिजिक्स में तो फिजिक्स, केमिस्ट्री केमिस्ट्री, ठीक है, उसी तरह से PGT कॉमर्स तो commerce with accounting, cost accounting, financial accounting as a major subject of study. Holders of degree of MCom in applied business economics shall not be eligible. Okay, जिनके पास एमकॉम की डिग्री है इन अप्लाइड और business economics shall not be eligible, ठीक है, तो वो लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है। वैसे PGT इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स में उनका जो मास्टर डिग्री होनी चाहिए। PGT रीजनल लैंग्वेज, तो रीजनल लैंग्वेज में उनकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए। अब देखो इसमें बताया गया है important note, candidates possessing master degree in subjects as mentioned above will only be considered as eligible. Okay, और दूसरा है BEd degree in case of integrated, integrated 4 years degree course BEd is not required. अगर आपने 4 साल का कोई इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया है तो बीएड उसके लिए रिक्वायर्ड नहीं है। ओके, इसमें भी वही है, period of probation is 2 years. और जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो है for PGT commerce and PGT economics 100% by direct recruitment. ये डायरेक्ट होगी PGT कॉमर्स और PGT इकोनॉमिक्स की। उसके बाद है for PGT Hindi, PGT English and PGT regional language 50% by promotion और 50% by direct recruitment. For other subjects 25% by promotion and 75% by direct recruitment. Okay, अब नेक्स्ट है हमारे पास for the post of PGT computer science. Okay, post graduate teacher computer science, तो इसमें बताया गया है 1 पर स्कूल, तो टोटल 740 पोस्ट है। ओके, और यहाँ पे दिया गया है subject to variation dependent on workload. Okay, ये ग्रुप बी के अंडर आती है।
और इसमें जो आपको सैलरी मिलेगी वो लेवल एट की मिलेगी और जो इसमें सैलरी बताई गई है वो है सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक। ओके, और एज जो इसमें बताई गई है वो सेम है, चालीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉय हो तो आपको पचपन साल की उम्र तक रिलैक्सेशन मिली है, ठीक है, पचपन साल तक आपकी उम्र हो सकती है। और जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी या दी गई है। ओके, अब इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो है MSc in computer science और IT, MCA from recognise university और इंस्टीट्यूट, ठीक है, इन दोनों में से कोई एक होना चाहिए, या एमएससी आपकी कंप्यूटर साइंस में होनी चाहिए या आईटी में होनी चाहिए, या MCA from recognise university और इंस्टीट्यूट, और एमई और एमटेक कंप्यूटर साइंस और आईटी फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट। और इसमें बताया गया कि hundred percent by direct recruitment, failing which by deputation और शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है TGT, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, जिसके लिए मैं भी अभी प्रिपरेशन कर रहा हूँ। मैं कर रहा हूँ नॉन मेडिकल के लिए, मैथमेटिक्स टीचर के लिए। ओके, तो इसमें बताया गया है, देखो, name of the post trained graduate teacher यानी TGTs। इसमें English, Hindi, regional language if applicable subject may be changed as per the requirement of this state, mathematics, science, social science. देखो English, Hindi, regional language, mathematics, science और social science. Number of post twelve per school, ठीक है, ट्वेल्व पर स्कूल। तो जो TGT है हर एक eklavya school में बारह जो TGT है उनकी भर्ती होगी। एक eklavya school में बारह TGT रखे जाएंगे। टोटल हमारे पास होंगे आठ हज़ार आठ सौ अस्सी पोस्ट। ओके, और ये ग्रुप बी के अंडर आता है। इनको जो सैलरी मिलती है वो लेवल सेवन की मिलती है, चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ पर मंथ, इसके बीच में ही आपको जो सैलरी वो मिलेगी। ओके, अब इसके लिए जो एज लिमिट बताई गई है फॉर डायरेक्ट रिक्रूट्स पैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और सेम है बाकी कि अगर आप eklavya school के एम्प्लॉय हो या वहाँ के टीचर हो तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है, पचपन साल से ज़्यादा नहीं, ठीक है। और जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरी के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो रूल्स है उसके अकॉर्डिंग दी जाएगी। ओके, जो क्वालिफिकेशन इसके लिए चाहिए वो है 4 years integrated degree course of regional college of education of NCERT और other NCTE recognized institute in concerned subject और bachelor's honours degree in the concerned subject. Candidate should have studied requisite subjects for at least 2 years in the 3 years degree course. Bachelor degree from a recognized university in concerned subject. जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप लोग अप्लाई कर रहे हो उसमें आपकी जो बैचलर डिग्री होनी चाहिए। और the candidate should, the candidate should have studied the requested subject in all 3 years of degree course. ठीक है कि आपने पूरे 3 साल में जो कोर्स है वो पढ़ा हुआ हो, जो सब्जेक्ट है वो पढ़ा हुआ हो। ओके, अब इसमें नोट दिया गया है कि post wise elective subject and languages in the combination of subject are as under. For TGT Hindi के लिए Hindi as a subject in all the 3 years of degree course. जब आपने अपनी ग्रेजुएशन की तो आपके जो हिंदी है वो तीनों साल में, ठीक है, पूरे 3 साल में आपका हिंदी एक सब्जेक्ट होना चाहिए। ठीक है, फॉर TGT इंग्लिश, जो इंग्लिश है वो आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए पूरे 3 साल के लिए जब आपने ग्रेजुएशन की थी। For TGT mathematics, bachelor degree in mathematics along with physics and any of the following subject, chemistry, electronics, computer science, statistics. तो जो नॉन मेडिकल वाले उन्होंने फिजिक्स तो पढ़ी होती है और केमिस्ट्री भी पढ़ी होती है, ठीक है, कई लोग कंप्यूटर साइंस भी पढ़ते हैं, ठीक है, ओके, मैथमेटिक्स के साथ। Okay, in case of such university which provide for only 2 subject out of 6 as mentioned above in the final year of graduation, the candidate should have studied math and physics in the final year of examination and 3 subjects. ठीक है, maths, physics and chemistry, electronics, computer science, statistics in the first and second year of graduation. Okay, candidate who passed BSc degree with honors in math subject would be considered eligible only if they have studied physics and chemistry slash electronics, computer science slash statistics in any of 2 years of course. Candidate with BSc honors in physics or chemistry are not eligible for the post of TGT Maths. जिन्होंने जो BSc ऑनर्स अपने फिजिक्स या केमिस्ट्री में किया है वो लोग TGT मैथ्स के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, वो उसके लिए एलिजिबल नहीं है। ओके, क्योंकि उनका जो मेन सब्जेक्ट था वो था फिजिक्स या केमिस्ट्री। ओके, तो ये जरूर ध्यान में रखना बीएससी ऑनर्स वाले जिन्होंने फिजिक्स या केमिस्ट्री में ग्रेजुएशन की है। अब आगे इसमें फॉर TGT साइंस के लिए, ठीक है, botany, zoology and chemistry. Okay, the candidate should have studied botany, zoology, chemistry during all 3 years of study in graduation. Okay, In case of such university which provide for only two subjects in the final year of graduation, the candidate should have studied any of two subject out of botany, zoology and chemistry in the final year of examination, and all the three subjects botany, zoology and chemistry in the first and second years of graduation. Okay. In case of honors degree in any of above mentioned three subjects, the candidate must have studied other two subjects in any of 2 years of course. Okay. For TGT Social Science, the candidate should have studied any of two subjects out of the following subjects. ठीक है, history with geography, economics, political science. ठीक है, या तो हिस्ट्री आपने ज्योग्राफी के साथ पढ़ी हो, या हिस्ट्री आपने इको के साथ पढ़ी हो, इकोनॉमिक्स के साथ, या हिस्ट्री आपने पॉलिटिकल साइंस के साथ पढ़ी हो, और ज्योग्राफी विद हिस्ट्री या ज्योग्राफी विद इकोनॉमिक्स या geography with political science. Okay, in other words, candidate should have studied any two subject out of history, geography, economics and political science, in which one must be either history or geography. Okay, history slash geography as above should have been studied for all 3 years in graduation. In case of honors degree in history, the candidate should have studied geography, economics, political science in any of 2 years of course. Similarly, in case of honors degree in geography, the candidate should have studied history slash economics slash political science in any of 2 years of course. Candidates with BA honors in economics or political science are not eligible for the post of TGT Social Science. जिन्होंने BA ऑनर्स इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस में की है वो लोग TGT सोशल साइंस की पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। Okay, for TGT regional language, concern regional language as a subject slash elective subject in all the 3 years of degree course. अब इसमें देखो, फॉर ऑल TGT, सभी TGT के लिए कि pass the central teacher eligibility test जो सीटेट होता है, ठीक है, वो आपका पास होना चाहिए, बीए डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और competence to teach through English and Hindi और रीजनल लैंग्वेज, कि आप इंग्लिश और हिंदी या रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाने में समर्थ होने चाहिए, ठीक है। अब नोट दिया गया है कि BA degree not applicable for 4 years integrated degree course as mention in subject clause above. Okay, इसमें भी पीरियड ऑफ प्रोबेशन दो साल का दिया गया है और जो रिक्रूटमेंट मेथड है वो by, by direct recruitment failing which by deputation. Okay, और आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास है post of art teacher. Okay, ठीक है, तो इसमें भी सेम है, वन पर EMRS, तो टोटल 740 art teacher की पोस्ट है। इसमें जो सैलरी आपको मिलेगी वो लेवल सिक्स की मिलेगी, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में ही आपको सैलरी मिलेगी। और एज लिमिट की बात अगर हम करें तो वही है, पैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप eklavya school के एम्प्लॉय है या वहाँ के टीचर है तो पचपन साल तक आपकी उम्र हो सकती है। ओके, सभी रिलैक्सेशन को मिला के। ओके, और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके रूल्स के अकॉर्डिंग जो रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज को दी जाएगी। ओके, जो क्वालिफिकेशन है वो है कि degree in fine arts crafts, ठीक है, या फाइन आर्ट्स में आपकी डिग्री हो या क्राफ्ट्स में, फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट, और B A degree in fine arts from regional college of education. Okay, इसका जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो है by direct recruitment. Okay, next हमारे पास पोस्ट ऑफ music teacher. तो music teacher इसमें भी सेम है, 740 पोस्ट, मतलब हर एक eklavya school में एक music teacher. ये ग्रुप बी के अंडर आता है। इसमें जो सैलरी आपको मिलेगी वो लेवल सिक्स की मिलेगी, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति महीना, ठीक है, जो पर मंथ आपको मिलेगी, इसके बीच में मिलेगी। ओके, और जो इसकी एज लिमिट है वो सेम है जैसे हमारे art teacher की थी। ओके, कि पैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई हो तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है, ठीक है, पचपन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और जो अदर कैटेगरी थे उनको जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी। अब जो उसके लिए क्वालिफिकेशन है वो है bachelor degree with music from a recognise university और इंस्टीट्यूट, कि आपके पास एक बैचलर डिग्री म्यूजिक में होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें भी सेम है, by direct recruitment. Okay, next हमारे पास physical education teacher, मेल और फीमेल। ओके, ये दोनों के लिए है। इसमें बताया गया है टू पर EMRS, एक मेल टीचर होगा, एक फीमेल टीचर होगा। ओके, तो 740 हमारे पास eklavya school है, तो कुल मिला के 1480 पोस्ट होगी। इसमें 740 मेल्स के लिए, 740 फीमेल के लिए। ओके, और जो क्लासिफिकेशन है इनकी वो ग्रुप बी के अंडर आती है। ओके, और जो सैलरी आपको मिलेगी वो लेवल सिक्स की मिलेगी, जैसा आपको बता दिया है मैंने, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और जो एज लिमिट है वो सेम ही है, कि अप टू पैंतीस ईयर्स होनी चाहिए एज, और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है तो पचपन साल तक आपकी एज चल जाएगी, पचपन से ज़्यादा नहीं, ओके। और जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी। जो उसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए वो है bachelor degree in physical education from a recognise institute और यूनिवर्सिटी, ओके। फिजिकल एजुकेशन में आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए। और जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो है by direct recruitment, okay. Next है हमारे पास for the post of librarian, तो इसमें भी सेम है, नंबर ऑफ पोस्ट वन पर EMRS, तो टोटल सात सौ चालीस librarian की पोस्ट। ये ग्रुप बी के अंडर आता है। इसमें जो सैलरी मिलती है वो लेवल सेवन की मिलती है, ओके, ठीक है, TGT से ज़्यादा मिलती है, लेवल सेवन की मिलती है। और जो सैलरी है वो चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और जो एज लिमिट है वो है पैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है तो पचपन साल तक आपकी एज चल जाएगी, ओके, पचपन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी। जिसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए वो है degree in library science from a recognise university और इंस्टीट्यूट, और graduation with one year diploma in library science from a recognise institution. Graduation होनी चाहिए आपकी और एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस का, ओके। और वर्किंग नॉलेज ऑफ इंग्लिश और हिंदी और रीजनल लैंग्वेज, ओके। इसकी भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, ओके। नेक्स्ट है हमारे पास for the post of staff nurse, okay. तो टोटल पोस्ट है इसमें भी सात सौ चालीस है, मतलब हर एक eklavya school में एक staff nurse, ओके। ये ग्रुप सी के अंडर आता है। इनमें जो सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी वो लेवल फाइव की होगी, उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ पर मंथ, इसके बीच में ही आपको सैलरी वो मिलेगी। इसमें जो एज लिमिट रखी गई है वो है अप टू पैंतीस ईयर। और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है या वहाँ के टीचर है, ठीक है, मतलब अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है तो आपकी जो एज है वो पचपन साल तक चल जाएगी, ओके। और जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी। तो इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या क्या है, आपकी बी एस सी ऑनर्स होनी चाहिए in nursing from a recognise university और इंस्टीट्यूट, और regular course in B S C nursing from a recognise university और इंस्टीट्यूट, और post basic B S C nursing from a recognise university और इंस्टीट्यूट। सेकंड, Registered as a nurse और nurse midwife R N और R M with any state nursing council, two and half years experience in minimum fifty bedded hospital after acquiring one above. Okay okay, ये है इसके लिए क्वालिफिकेशन। और इसकी जो रिक्रूटमेंट है वो हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। ओके, अब नेक्स्ट है हमारे पास for the post of hostel warden, ठीक है। तो इसमें बताया गया देखो टू पर E M R S, one male और वन फीमेल। तो जैसे हमारे physical education teacher के लिए था सेम वैसे ही है, ठीक है, कि सात सौ चालीस होंगे जो मेल hostel warden और सात सौ चालीस फीमेल hostel warden. ओके, और ये ग्रुप सी के अंडर आएगा। आपको इसमें जो सैलरी मिलेगी वो लेवल फाइव की मिलेगी, उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। एज लिमिट जो उसके लिए रखी गई है वो है अप टू थर्टी फाइव ईयर्स, पैंतीस साल तक होनी चाहिए। और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉय हैं तो आपकी जो एज है वो पचपन साल यानी फिफ्टी फाइव ईयर्स तक चल पड़ेगी। ओके, एज में जो छूट है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अंडर दी जाएगी। इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो है देखो four years integrated degree course of regional college of education of N C R T और other N C T E recognise institution in concern subject और bachelor degree from recognise university और इंस्टीट्यूशन। जो उसकी रिक्रूटमेंट है वो hundred percent by direct recruitment की जाएगी। अब है हमारे पास for the post of accountant, तो इसमें टोटल सात सौ चालीस पोस्ट है, मतलब हर एक eklavya school में एक accountant की पोस्ट है। ये ग्रुप बी के अंडर आता है। इसमें जो सैलरी मिलेगी वो लेवल सिक्स की मिलेगी, पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ, ठीक है, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और इसमें जो एज लिमिट दी गई है, इसमें जो एज लिमिट दी गई है वो तीस साल तक, ठीक है। और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है, पचपन साल तक चल पड़ेगी। जो एज रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी। जो इसके लिए क्वालिफिकेशन है वो है degree of commerce from a recognise university और इंस्टीट्यूट। और जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो है fifty percent by direct recruitment और fifty percent by promotion. Okay, अगला है for the post of catering assistant, तो catering assistant के लिए टोटल सात सौ चालीस पोस्ट है। ओके, ये ग्रुप सी के अंडर आता है। इसमें आपको सैलरी लेवल फोर की मिलेगी, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी।
जो एज लिमिट है वो है अप टू थर्टी फाइव ईयर्स, और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई हैं तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है। और एज जो रिलैक्सेशन है वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरी के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी। जिसके लिए क्वालिफिकेशन कही गई है वो है three years degree course in catering और equivalent from an institution recognise by ministry of tourism, government of India और स्टेट गवर्नमेंट। ओके, और trade proficiency certificate in catering with a minimum of ten years service in defence services of regular establishment for ex serviceman only. Okay, इसमें भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है for the post of chowkidar. तो जो चौकीदार की पोस्ट है वो हर एक eklavya school में दो है, मतलब कुल मिला के चौदह सौ अस्सी पोस्टें हैं। ओके, ये लेवल वन के इसमें जो सैलरी मिलेगी वो लेवल वन की मिलेगी, ठीक है। अठारह हज़ार से लेके छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में आपको जो सैलरी वो मिलेगी। ओके, इसमें जो एज लिमिट रखी गई वो अप टू तीस ईयर्स, और जो आपको एज में छूट मिलेगी वो S C, S T, O B C और अदर कैटेगरी के अगर आप हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज में छूट मिलेगी। ओके, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो है कि आपने टेंथ पास की होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से या इंस्टीट्यूट से। ओके, इसमें जो आपकी रिक्रूटमेंट होगी वो हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी। ओके, अब आपका for the post of cook, तो टोटल पोस्ट में सात सौ चालीस है, मतलब हर एक eklavya school में एक कुक। ये ग्रुप सी के अंडर आता है। इसमें आपको सैलरी लेवल टू की मिलेगी, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर sixty three thousand two hundred rupees per month, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और इसमें जो एज लिमिट दी गई है वो अप टू थर्टी फाइव ईयर्स, और बाकी सेम है। जैसे अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है। और जो एज रिलैक्सेशन है उसमें जो छूट आपको मिलेगी वो S C, S T, O B C, ठीक है, और जो अदर कैटेगरीज है आप, ठीक है, आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग एज में रिलैक्सेशन मिलेगी। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो है कि आपकी दसवीं होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड या इंस्टीट्यूट से। और जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो है by promotion, failing which by direct recruitment. Okay, अब है for the post of counsellor, तो टोटल पोस्ट है सात सौ चालीस है, मतलब हर एक स्कूल में एक counsellor होगा। ये ग्रुप बी के अंडर आता है। इसमें आपको लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी, पैंतीस हज़ार चार सौ लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और जो एज लिमिट है वो अप टू थर्टी ईयर्स, और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई हैं तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है। और एज में जो आपको छूट मिलेगी अगर आप S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज से हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको छूट मिलेगी। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो है master degree in psychology slash clinical psychology from a recognise university. इसकी जो रिक्रूटमेंट होगी वो हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी, ठीक है। और इसमें नोट दिया गया है कि vacancies cause by Incumbent incumbent being away on deputation or long illness or study leave or under any other circumstances for duration of 1 year or more may be filled on deputation basis among officer by the central government, state government, UT, autonomous body, statutory body, PSU holding. Okay. Analogous post for regular basis or with 5 years regular service in the post of pay band rupees बावन सौ बीस हज़ार दो सौ with GP यानी ग्रॉस पे अट्ठाईस सौ and possessing the qualification and experience as prescribed under 7. Okay. Next हमारे पास for the post of driver, तो टोटल पोस्ट है 740, ये ग्रुप सी के अंडर आएगी। इसमें आपको सैलरी लेवल 2 की मिलेगी, 19,900 लेकर 63,200 पर मंथ इसके बीच में, ठीक है। और आपकी जो एज है वो अप टू 45 ईयर्स हो सकती है, अप टू 45 ईयर्स, ओके। और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई हो तो 55 साल तक आपकी एज हो सकती है, ठीक है। और एज में जो आपको छूट मिलेगी अगर आप S C, S T, O B C और अदर कैटेगरीज से बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज में छूट मिलेगी। जो इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए वो है कि आपकी 10वीं पास होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से या इंस्टीट्यूट से, और आपके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है। नॉलेज ऑफ मोटर मैकेनिज्म, ठीक है, कि आपको गाड़ियों की समझ होनी चाहिए, और एक्सपीरियंस ऑफ ड्राइविंग, कि आपको एटलीस्ट 3 साल का ड्राइविंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसमें जो रिक्रूटमेंट होगी वो 100% डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी, ओके। अब नेक्स्ट हमारे पास for the post of electrician cum plumber, तो टोटल इसमें 740 पोस्ट है, ये ग्रुप सी के अंडर आती है। आपको सैलरी लेवल 2 की मिलेगी, 19,900 से लेकर 63,200 पर मंथ इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और जिसमें एज लिमिट दी गई है वो है अप टू 45 ईयर्स, और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई हैं तो 55 साल तक आपकी एज हो सकती है। एज में जो आपको छूट मिलेगी अगर आप S C, S T, O B C और अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज में छूट मिलेगी। जिसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए वो है कि आपकी 10th होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से या इंस्टीट्यूट से, आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए और पॉलीटेक्निकल सर्टिफिकेट होना चाहिए और higher degree in the trade of electrician और वायरमैन, ओके। ये भी 100% डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी, ओके। और नेक्स्ट हमारा पोस्ट ऑफ gardener, तो ये टोटल 740 पोस्ट है, ग्रुप सी के अंडर आती है। लेवल 1 की आपको सैलरी मिलेगी 18,000 से लेकर 56,900 इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी, ओके। और एज लिमिट जो उसमें दी गई है, एज लिमिट जो उसमें दी गई है वो है अप टू 35 ईयर्स। एज में जो छूट मिलेगी अगर आप S C, S T, O B C या किसी अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज में छूट मिलेगी। इसके लिए जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो आपकी 10th पास होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड और इंस्टीट्यूट से। ये 100% डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी।
नेक्स्ट हमारा पोस्ट ऑफ के जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट यानी एसए, ठीक है। तो junior SA की पोस्ट के लिए टू पर EMRS, ठीक है, टोटल चौदह सौ अस्सी, मतलब हर एक eklavya school में दो junior SA रखे जाएंगे, ठीक है। ये ग्रुप सी के अंडर आता है, इसमें लेवल टू की सैलरी मिलेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। ओके, एज लिमिट इसमें दी गई है अप टू तीस ईयर्स, और अगर आप eklavya school के एम्प्लॉई है तो आपकी पचपन साल तक एज ली जाएगी, ठीक है। और एज में अगर आपको छूट चाहिए, अगर आप S C, S T, O B C या किसी अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको छूट दी जाएगी। उसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए वो है सीनियर सेकेंडरी यानी class twelfth certificate from a recognise board और institute and possessing minimum speed of thirty five words per minute in English typing और thirty words per minute in Hindi. Okay, ये भी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी। ओके, अब है for the post of lab attendant, ठीक है। तो टोटल सात सौ चालीस पोस्ट है, ग्रुप सी के अंडर आएगा। लेवल वन की सैलरी मिलेगी अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ, इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। एज लिमिट इसमें दी गई है अप टू तीस ईयर, जो age relaxation as per government of India rules, ठीक है। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज में छूट मिलेगी। ओके, उसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए वो है टेंथ क्लास पास होनी चाहिए आपकी, ठीक है, विद द सर्टिफिकेट और diploma in laboratory technique from a recognise board और इंस्टीट्यूट और twelfth class with science stream from a recognise board university. और ये भी हंड्रेड परसेंट आपकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी। अब नेक्स्ट हमारे पास for the post of mess helper, ठीक है। तो टोटल इसमें चौदह सौ अस्सी पोस्ट है, यानी हर एक eklavya school में दो पोस्टें हैं। ओके, ये ग्रुप सी के अंडर आती है, इसमें लेवल वन की सैलरी मिलेगी अठारह हज़ार रुपये से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और अप टू तीस ईयर्स तक आपकी एज होनी चाहिए। और अगर eklavya school के आप एम्प्लॉई है तो पचपन साल तक आपकी एज हो सकती है। और एज में अगर आपको छूट चाहिए और आप S C, S T, O B C या किसी अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको छूट दी जाएगी। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो है आपकी टेंथ पास होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड या इंस्टीट्यूट से। ये हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी। ओके, अब है for the post of senior secretariat assistant यानी senior SA के लिए जो पोस्टें हैं वो टोटल सात सौ चालीस हैं। टोटल सात सौ चालीस हैं। ये ग्रुप सी के अंडर आता है, इसमें आपको लेवल फोर की सैलरी मिलेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ लेकर इक्यासी हज़ार सौ इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन वगैरह है वो भी बताई नहीं की है, ठीक है। और जो मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट है वो है फिफ्टी परसेंट बाय प्रमोशन और फिफ्टी परसेंट बाय जो उनके डिपार्टमेंटल कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते हैं उसके बेस पे। ओके, और है for the post of sweeper, तो स्वीपर की पोस्ट के लिए, ठीक है, तो ये देखो तीन पर EMRS, ठीक है, टोटल 2220 पोस्ट हैं स्वीपर के लिए, मतलब हर एक eklavya school में तीन जो स्वीपर है उसकी पोस्ट अवेलेबल है। ओके, ये ग्रुप सी के अंडर आता है। लेवल वन की आपको सैलरी मिलेगी अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ इसके बीच में आपको सैलरी मिलेगी। एज लिमिट जो उसमें दी गई है वो अप टू तीस ईयर्स, और जो अगर आप S C, S T, O B C या किसी अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपको, ठीक है, सो बिलोंग करते हो तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज में छूट दी जाएगी। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो है कि आपकी टेंथ होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड या इंस्टीट्यूट से, और ये हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी। ओके, तो यही थी हमारी EMRS की recruitment rules और vacancies, एलिजिबिलिटीज़। तो यही था हमारा आज का टॉपिक, यही थी हमारी EMRS 2023 के जो recruitment rules है, vacancies, eligibility, ठीक है। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी ट्राई की कि आपको जो कंप्लीट नॉलेज है वो प्रोवाइड कर पाऊँ। तो इस वीडियो को पहले पूरा देखने का ट्राई करना, इसको समझने का ट्राई करना। अगर आप EMRS में अप्लाई करना चाहते हो, आप EMRS में टीचर बनना चाहते हो, तो अगर आप इन सभी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो वीडियो को पहले एक बार अच्छे से देख लेना, या आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके जो पीडीएफ है उसको अच्छे से देख सकते हो, समझ सकते हो। ओके, तो यही था हमारा आज का टॉपिक, यही सब था जो आपके साथ शेयर करना था। अगर आपको लगा कि मैंने कुछ आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दी है, कुछ अच्छा आपको बताया है, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। ओके, और वीडियो को पूरा देखने का ट्राई करना, ठीक है। तो यही था हमारा आज का टॉपिक, मिलते हैं अगली वीडियो में।